दोस्तों नमस्कार। Learning by AP sir YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग खंड शिक्षा अधिकारी यानी block education officer यानी beo 2019 की जो लिखित परीक्षा हुई थी उसकी कट ऑफ और उसकी मार्कशीट को देखेंगे। कुछ लोगों ने मार्कशीट शेयर किया है तो हमने सबको पीडीएफ फॉर्म में बना लिया है, वो भी आपको दिखाएँगे। और आखिरकार कितनी कट ऑफ गई थी, कितने नंबर आपको लाने चाहिए, नेक्स्ट वैकेंसी जो आने वाली है तब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, उसकी भी बात करेंगे। तब तक आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी लेटेस्ट अपडेट हुआ स्टडी मटेरियल आपको अपने YouTube channel learning by AP sir पर प्रोवाइड कराया जाता है। तो आइए सीधे अब मार्कशीट को ही देख लेते। एक मार्कशीट है जिसमें जनरल स्टडीज़ 200 नंबर का पेपर हुआ था, इनको 66 नंबर मिले हैं। और जो सेकंड पेपर था जनरल हिंदी एंड एस्से का, इसमें 1 2 3 यानी 123 नंबर मिले हैं। ये गुड स्कोर है, बहुत अच्छे नंबर हैं। अगर 60% प्लस नंबर आप निबंध और हिंदी वाले में लाते हो तो ये गुड स्कोर माना जाता है। बहुत अच्छा स्कोर है 123 नंबर। जितनी अभी तक हमको मार्कशीट भेजी गई उसमें बहुत कम लोगों के 120 प्लस नंबर आए हैं। तो इनका सेकंड पेपर में बहुत अच्छा नंबर आया। ये अगर फर्स्ट वाले पेपर में इसमें 80 भी नंबर ले आते तो ठीक ठाक रैंक आ जाती। इस इनके जीएस में नंबर कम हो गए, इसलिए कुछ नंबर से चूक गए, नहीं तो इनका सिलेक्शन हो जाता। क्योंकि इसमें लोगों के, कई लोगों के 90 प्लस नंबर भी आए हैं, तो उस हिसाब से 66 नंबर कम है। तो ये एक मार्कशीट रही। अगली मार्कशीट है, अगली मार्कशीट पे आते हैं। ये मार्कशीट है, हाँ इसको देख लीजिए, शायद इनका सिलेक्शन हो चुका है। तो इस इनको फर्स्ट पेपर में कितने मिले, 92, और सेकंड पेपर में 113 यानी 113 नंबर मिले। तो दोनों में अच्छे नंबर हैं, ये भी बहुत कम बेकार नहीं कही जाएँगे। दोनों में अच्छे नंबर मिले हैं, यानी फर्स्ट पेपर में भी और सेकंड पेपर में भी, और इसीलिए इनका सिलेक्शन भी हो चुका है।
अगला, अगली मार्कशीट देख लीजिए। अगला वाला इनको 91, यहाँ देखिए जी एस वन में 91, जी एस टू में 117, यानी 117 नंबर। टोटल कितने? 208 नंबर, और 208 पे इनका भी सिलेक्शन हो चुका है। तो ये 208 नंबर इनको प्राप्त हुए, यानी कि आपका फाइनल सिलेक्शन के लिए हर एक पेपर, हर एक सेक्शन इंपॉर्टेंट होता है। किसी को आप अगर नेग्लेक्ट किए या लूज किए तो उसमें किसी भी एक पेपर में नंबर लूज हो गए तो सिलेक्शन क्या हो जाते, सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो इनका यानी दोनों में अच्छा स्कोर है 91 और 117। अगली मार्कशीट आप लोग देख लीजिए, ये भी अच्छा ही स्कोर है, यानी इक्यानबे फर्स्ट पेपर में और सेकंड पेपर में 115, सेकंड पेपर में 115, टोटल 206 नंबर मिले हुए हैं। अगला वाला ये मार्कशीट है, इसमें देख लीजिए, यानी फर्स्ट पेपर में 77 नंबर जो कम है, सेकंड में 104 ये भी कम है। अगर 120 के आसपास मिलते हैं तो अच्छा स्कोर होता है। तो दोनों पेपर में अगर दस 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 इसमें दस इसमें इंक्रीज हो गए होते तो सिलेक्शन हो जाता, सिलेक्शन हो जाता। अब कि-, किसकी कितनी कट ऑफ गई है वो भी हम देख लेते हैं। तो ये कट ऑफ जनरल की गई है, जनरल। तो इसमें कई लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि दो दो कट ऑफ कैसे हो सकती है। यहाँ समझिए, जो टॉपर फर्स्ट रैंकर जनरल में आया है उसके दो सौ उनतालीस नंबर, इसका मतलब ये हुआ, और जनरल में जो लास्ट कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है उसके 208 नंबर हैं। इसी प्रकार ई डब्ल्यू एस में जो first rank E W S category में लाया है उसके 205 नंबर हैं, और जो लास्ट कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ यानी एक सौ अट्ठानबे नंबर। कुल मिलाकर के कटाप कौन सी है? ये लोवेस्ट वाली 208 नंबर कटाप जनरल की गई है। एक सौ अट्ठानबे नंबर कटाप किसकी गई है? ये 400 में है, ध्यान दीजिएगा 400 में ये ई डब्ल्यू एस की गई है। इसके बाद फिर अगली कटाप कितनी, यानी ओ बी सी की 203 गई है। ओ बी सी के बाद फिर आ जाइए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति एस सी की कटाप कितनी, एक सौ सत्तासी गई है। इसके अलावा एस टी की कटाप 157, एक सौ सत्तावन नंबर गई है। अगला डी एफ एफ की कटाप कितनी गई है, तो ये आपकी एक सौ पंचानबे गई है। भूतपूर्व सैनिक की एक सौ इक्यासी गई है। दिव्यांग कई कैटेगरी ओ ए की एक सौ अट्ठासी गई है, ओ एल की एक सौ तिरानवे गई है, पी बी की एक सौ छियासी गई है, पी डी की एक सौ पचहत्तर गई है। अब महिलाओं को सभी महिला अभ्यर्थी अपनी अपनी जिस कैटेगरीज में आती हैं उसमें उनको रखा गया, तो इसलिए लिखा भी सभी महिला अभ्यर्थी अपनी अपनी मूल श्रेणी की श्रेष्ठता के अंतर्गत सम्मिलित हैं। तो ये रही कटाव। तो इसीलिए जो लोग नेक्स्ट वैकेंसी जो beo की आने वाली है उसकी प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो अभी से लग जाइए। समय जब नोटिफिकेशन आ जाता है तो बहुत कम बचता है तो सभी लोग दोनों सेक्शन जीएस और साथ में हिंदी और एस से इन दोनों को अच्छे से करिए, क्योंकि कोई भी सेक्शन अगर आपका लूज हुआ तो क्योंकि सिलेक्शन के लिए हर एक आ, पेपर में आपके अच्छे नंबर आएंगे तभी फाइनली सिलेक्शन हो पाता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।